हलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का एक वा फिर से लर्नवे चैनल पर जिसमें हम एयर फोर्स एक्स वाई गुरूप बाई उसे ना भरती परीच्छ 1219 के लिए फिजिक्स फॉर एक्स गुरूप को यहां पर कवर कर रहे थे यह है फिजिक्स का लेक्शर 4 है और यह सकते हैं इस लेक्शर में सभी टाप के प्रॉलम्स को यहां पर कवर करा जाएगा मोशन इन स्टेट लाइन से स्टाट करते हैं आज का लेक्शर फर्स्ट कॉस्टेन आपके सामने बॉल रिलीस फॉर्मा हाइट फॉल्स फाइम मीटर इन वन सेकेंड इन फॉर सेकेंड इट आई होप आप सभी ने आप तक सोच लिया होगा कि इस कोशन का राइट अंसर क्या होगा अगर आप में से कई लोग यह सोच रहे हैं कि एक सेकेंड में पांच मीटर ट्रेवल करती है तो चार सेकेंड में कितना हो जाएगा फाइब इन टू फॉर यानि 20 मीटर आप लोगो को नीचे आना तो उसकी हाइट क्या होगी इसको हमें निकालना है तो आप लोगों को सेकेंड इक्योशन ऑफ मोशन बताई थी एस इकोल स्टू यूटी प्लस हाफ एटी स्कॉयर जिसको हम जरूत पढ़ने पर एच में कर लेंगे जिसकि आप लोगों को बताया था तो यह आप लोगों का नेगेटेव होगा अगर कोई चीज उपर की तरफ जा रही है तो यह आप लोगों का पॉस्टेव होगा यह आप लोगों को दो चीज ध्यान में रखनी है लेकिन इस कंडिशन में यू इकोस्ट जीरो है जहां रिलिश्ट वर्ड आजा है यह चोड़ी की वेलिव जीरो हो जाएगी तो आप लोगों को एच की वेलिव निकालनी है हाफ इंटू ए क्या होगा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होगा जो कि जी के बराबर होगा और जी की वेलिव टैन मीटर पर सेकिंड भी मान सकते हैं आप लोग 9.8 भी मान सकते हैं तो 10 आप के सामने आप बॉय बॉक्स टू हीज स्कूल एट डिस्टेंस ऑफ 6 किलो मीटर विद अ कॉंस्टेंट स्पीड ऑफ 2.5 किलो मीटर पर आर यानि एक लड़का है जो की 2.5 किलो मीटर प्रती घंटा की निरंतरता की स्पीड के साथ 6 किलो मीटर की दूरी पर अपने किलो मीटर तो आप लोगों से पूचा गया है कि किलो मीटर प्रती घंटा में यात्रक के लिए औसत गती क्या होगा यानि कि एवरेज स्पीड पूछ रहा है आप से तो स्क्रीन पोच कीजिए और इस कॉस्टन को सॉल्व कीजिए आई होप आप सभी ने अब तक यह सॉल्व कर लिया होगा अगर आप में से कही लोगों ने यह सोचा है कि 2.5 प्लस 4 करके अपॉन 2 से डिवाड देते हैं तो इसकी एवरेज स्पीड आजाए क्योंकि आप लोगों ने महत में पढ़ रखा है किसी दो चीजों को अगर एव आप लोगों का अंसरा जाएगा लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होगा आप लोगों को एवरेज स्पीड का फॉर्मुला लगाना होगा जो की होता है टूटल डिस्टेंस अपॉन टूटल टाइम टेकन तो टूटल डिस्टेंस एक लड़के ने कितनी चली 6 किलोमेटर स्कूल जाने के लिए और 6 किलोमेटर स्कूल से आने के लिए तो उसने टूटल डिस्टेंस कवर की 12 और उसने किस केस इस पीड में कवर किया यानि कि टूटल टाइम टेकन तो टाइम हम यहां से निकाल सकते है टी वनिक कॉस्टूम 6 किलोमेटर अपॉन 2.5 जब इसे हम सॉल 3.9 हो जाएगा पॉइंट को अपन उपर ले जाएंगे 120 अपॉन 39 यानि कि इसे हम 3 से काट सकते हैं तो 3 से 40 टाइम और यह 13 तो 14 अपॉन 13 ऑप्शन सी इस कॉस्टन का राइट आंसर होगा आप सभी को यह कॉस्टन समझ में आ रहोंगे अगर समझ में आ तो प्लीज वीड इसी टाइब से वह सटेंस को ही कवर कर रहा है बिद वेलोशिटी वीटू फॉर टाइम टीटू इन दे सेम डारेक्शन सेम डारेक्शन की बात हो रहें फाइंड अवरेज वेलोशिटी अब इसमें लगाएंगे अवरेज वेलोसिटी तो आप लोगों को यहापर टूटल निकालना होगा डिस्प्लेश्मेंट क्या होता है डिस्प्लेश्मेंट होता है आप लोगों का बेलोसिटी इन्टू टाइम यानि कि बीवन टीवन प्लस बीटू टीटू यहाप लोगों का दो डिस्प्लेश्मेंट हो जाएंगे तो यानि कि टूटल उसको कर सकते हैं, बहुत ही simple question है, next question है, question number 4, एक ब्यक्ति एक सीधी सड़क के साथ, पहली आधी दूरी B1 और दूसरी आधी लंबाई या दूरी, बैक B2 के साथ यात्रा करता है, तो ब्यक्ति का उसत बैक क्या होगा, यानि what is the mean velocity of the person, यानि कोई person half distance B1 velocity के साथ, और half distance B2 velocity के साथ cover करता है, तो उसकी mean velocity क्या होगी, यानि average velocity ही आप से पूछ रहा है, तो इसके लिए हमने आप लोगों को कल एक formula बताया था, simple सा, यानि कि जिसमें same distance cover की जा रही हो, अलग-अलग velocities से, तो उसका आपको हमने formula बताया था, 2 B1 B2 upon B1 plus B2, जो कि option B है, आप लोगों को correct, option B, इस question का right answer होगा, और उसमें आप लोगों को बताया था कि अगर आप लोगों को formula याद नहीं रहता है, तो आप लोगों से कैसे calculate कर सकते हैं, इसे calculate करने के लिए, आप लोगों को सबसे पहले निकालना होगा, कि time taken by the person to travel first half length, यानि कि जो time लगेगा, first half length को cover करने है, वो 2B2, जब आप इन दोनों को add कर देंगे, तो आप लोगों को total time आजाएगा, और total time आजाएगा, तो आप लोगों को simple velocity का formula लगा देना, displacement upon total time, तो total displacement आप लोगों का हो जाएगा D, और total time आप लोगों का हो जाएगा T1 प्लस T2, जिसे आप लोगों का option B, right answer मिलेगा, आगे और तेन, fifth question आपके सामने, the displacement of a particle is represented by the equation S equals to 3TQ plus 70 square plus 5T plus 8, यानि कि यहाँ पर आप लोगों को किसी particle का displacement की equation दे रखिये, जहाँ पर S मीटर में है और T सेकंड में है, तो acceleration क्या होगा, particle का T equals to 1 second पर, तो आप लोगों को पता ही होगा, acceleration क्या होता, the rate of change of velocity, यहाँ पर क्या दे आप लोगों को S यानि कि displacement, जब हम इसका first time differentiation करेंगे, तो हमें मिलेगी यहां से velocity, dsy dt आप लोगों का आजाएगा, यह आप लोगों की velocity आजाएगी, जब हम इसका द्वारा से differentiation करेंगे, यानि second differentiation करेंगे, तो हमारा आजाएगा acceleration, जो कि हमारे acceleration का formula होगा, d2v upon dt square, यह हमा यानि 18 plus 14 कितना होगा, 32, तो option B, इस question का right answer होगा, 32 meter per second square, next question आपके सामने, question number 6, a ball thrown vertically upward, यानि किसी ball को उपर फैका जा रहा है, with a speed of 19.6 meter per second, 19.6 meter per second, गती से किसी ball को उपर फैका जा रहा है, tower की उपर से, और वह नीचे आती है, 6 second में, यानि कि अगर tower की height यह है, और यहां स उसको time लगता है, 6 second, तो आप से पूछ रहा है, कि tower की height कितनी होगी, तो आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था, कि tower की height कैसे निकालते हैं, और जरूरत पढ़ने पर हम second equation of motion को कैसे, उसे convert कर लेते हैं, तो वही equation आप लोगों को लगानी है, s equal to ut plus half 80 square, यहां s की हो जाएगा है, minus की 19.6, multiplied time आप लोगों को दे रहा है, 6 second, plus, क्योंकि हम यहां पर निकलना है, height of the tower, तो इसे जब आप calculate करेंगे, तो आप लोगों का height of the tower calculate हो जाएगी, half into, acceleration क्या होगा है, acceleration due to gravity होता है, जो की 9.8 मान लीजी आप, और time आप लोगों को दे रहा है, 6 second, यान नहीं होती है, तो option B, question का right answer होगा, meter में आएगी value, यहां पर meter per second में आप लोगों को speed दे रहा ही, तो आप लोगों का answer भी meter में ही आएगा, तो option B, question का right answer होगा, आगा बढ़ते है, question number 7 आपके सामने, the velocity of a particle at an instant is 10 meter per second, यह question काफी important है, आप लोग इसको जरूर समझेगा, कि सभी fund है clear हो जाएंगे, अगर किसी particle की velocity 10 meter per second है, किसी instant पर, after 5 seconds, the velocity of the particle is 20 meter per second, यानि कि 5 seconds वाद उसकी, तो 20 meter per second हो जाती है, the velocity at 3 seconds, before from the instant, यहनि इस instant से पहले 3 seconds per velocity क्या होगी, उस particle की, जब particle की velocity 10 meter per second सी, तो आप लोगों को यहाँ पर initial velocity दे रहा किए 10 meter per second, और final velocity दे रहा कि 20 meter per second, तो यहां से आप लोग acceleration निकाल सकते है, acceleration होता है, change in velocity upon time taken, तो change in velocity क्या होगी, 20 minus 10 upon time taken, time ले रहा है वो 5 seconds का, तो यहां से हम acceleration निकाल सकते है, वो आप लोगो 2 meter per second square, अब आप से यहाँ पर पूछा गया है कि 3 seconds पर velocity की value क्या होगी, जब velocity 10 meter per second होती है, यानि आप से यहां पर initial velocity पूछ रहा है, यू आप से पूछ रहा है, तो हमने equation पड़ रखी है, first equation of motion, V equals to U plus 80, तो यहां से आप लोगों से U पूछ रहा है, तो V की value क्या है, यहां पर 10, U आप लोगों को पूछा गया है, plus A की value हमने उपर से निकाल लिए, 2 meter per second, time आप लोगों दे रहा का 3 second, तो U की value क्या जाए कि 10 minus 6 equals to 4, option भी इस question का right answer होगा, I hope आप सभी के यह question समझ में आया होगा, इसमें आप लोगों को सबसे पहले 2 speed दे रखी है, जिसमें आप लोगों को बता जा रहा है कि 5 second में 10 meter per second से 20 meter per second होगई, उसके बाद आप लोगों को पूछा गया कि 3 second पर किसी particle की velocity क्या होगी, तो आप लोग इस equation of motion से निकाल सकते हैं, यानि कि यह equation of motion आपके लिए काफी important है, आप लोग इनको implement करना सीखिए, क्योंकि आप लोगों को याद तो होती हैं, लेकिन आप लोग इनको लगा नहीं पाते हैं, आगे बढ़ते हैं, question number 8 है आपके सामने, बहुत ही subtle question है, जिसे आप लोग देख कर ही solve कर सकते हैं, आप चाहें तो इसे screen post करके solve कर सकते हैं, question आपके सामने, 150 मीटर लंबाई की एक train, 10 मीटर परती सेकंड की गती से उत्तर दिसा की ओर जा रही है, जब भी कोई directional problem आए, तो आप लोगो simple सा ये chart बना लेना है, जिसम इसा question आई, तो इसमें आप लोगों से बोल रहा है, कि तोटा train से पार करने के लिए, तोटे द्वारा लिए गए railway track time के सामानतर, दच्छन दिसा की ओर, 5 मीटर पर 30 सेकंड की रफतार से उड़ता है, यानि कि train चल रही है, आप लोगों की north direction में, 10 मीटर पर सेकंड की speed से, और जो पेराटेव हो जा रहा है, 5 मीटर पर सेकंड की रफतार से south direction में, यानि दोनों opposite direction में जा रहा है, तो यह आप लोगों को पता ही हो, जब कोई दो बोडी opposite direction में जाती है, तो उनकी velocity add हो जाती है, और जब same direction में जाती है, तो उनका subtraction हो जाता है, तो यहाँ पर आप velocity को add कर देना है, और उसमें आप लोगो time कुछा गया है, तो time आप लोगो निकाल सकते है, time equals to distance upon speed होता है, distance आप लोगों की 150 meter length हो गई, क्योंकि train को पार करने के लिए उसको पूरी train को cover करके हुए जाना होगा, यानि इस point से इस point तक आना होगा, तो 150 meter की length वहा है, पेरट क लाके हो जाएगी 15 meter per second, तो 15 से डिवाइड देंगे, तो आपका option A is question का right answer होगा, 10 second आप लोगों का answer आएगा, next question है, question number 9, a food packet is released from a helicopter, यानि कि helicopter से एक कोई food packet को नीचे गिरा जाता है, rising steadily at a speed of 2 meter per second, यानि कि initial velocity 2 meter per second से गिरा जाता है, after 2 seconds the velocity of the packet, यानि कि जैसे इसे इसे पेक तो बढ़ेगी, तो इसलिए आप से ये final velocity पूछ रहा है, तो आपको बताया तक U जब नीचे की तरह आता है, तो उसे हम negative लेते हैं, तो first equation of motion फिर से लगेगी, V goes to U plus 80, याप पर आप से final velocity पूछ रहा है, तो U आप लोगों को दे रखा है, 2 meter per second, यापर negative 2 आएगा, plus acceleration या आप लोगों का होगा, 18 meter per second, तो option C, इस question का right answer होगा, I hope आप सभी को ये lecture समझ में आ रहा होगा, अगर समझ में आ रहा है, तो please video को like कीजिए, last question है, जिस question का जबाब, आप लोगों को comment box में comment करके बताना होगा, तो please comment जरूर कीजिएगा, ये decide करेगा, कि आप लोगों को य the velocity 3u, the height of the tower is, I hope आप सभी को ये lecture समझ में आ होगा, अगर समझ में आ है तो please video को like कीजिए, और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को subscribe नहीं कहें, तो please red button पे click करके channel को subscribe कीजिए, और bell icon को जरूर दबाएए, जिससे कि आप लोगों को आने वाली हर एक नहीं वीडियो क अपडेट्स तोनत मिल सकें और आप उन्हें सबसे पहले देख सकें, मिलते हैं ऐसी प्रकार से next video में, thank you